मंगल ग्रह की गुतियां सुलजाने के लिए नासा का रोबोटिक मार्स इंसाइट लेंडर सौमार की रात सफलता पूर्वक मंगल की धर्ती पर लेंड कर गया इंसाइट मंगल ग्रह की आंतरिक सनरचना पृत्वी से कितनी अलग है इसका पता लगाएगा नासा ने इंसाइट की लेंडिंग लाइफ दिखाई मंगल की कक्षा में पहुचने के समय इंसाइट की स्पीड उन्नेस हजार आट सो किलो मीटर की थी जो लेंडिंग के वक्त घटकर आट किलो मीटर पति घंटा की रह गई इंसाइट का ये मिशन मंगल करीब 7,044 करोड रुपे का था इंसाइट की मंगल पर लेंडिंग की पूरी प्रक्रिया 7 मिनट तक चली भारतिय समय अनुसा सोमवार रात एक बचकर 24 मिनट पर इंसाइट मंगल की सताय पर उत्रा 7 मिनट तक पूरी दुनिया के बैग्जानिक दम साधे इस पूरी प्रक्रिया को लाइफ देखते रहे जैसे ही इंसाइट ने मंगल की सता को चुआ सभी बैग्याने खुशी से जूमने लगे नासा के प्रशासनिक जिम ब्राइन डेंस्टाइन ने इंसाइट की टचडाउन का एलान करते ही सभी को बधाई दी इसी साल पाँच मई को नासा ने कैलिफोर्निया के बंडेन बर्ग एर फोर्स स्टेशन से एटलस वी रॉकेट के जरीए लॉंच किया था इससे पहले 2012 में मंगल पर पहला यान क्यूरो सिटी भेजा गया था उस मिशन में मंगल ग्रह पर पानी की मौजूद्गी के बारे में पता किया गया था वहीं इस बार इंसाइट मंगल की आंतरिक सनरचना के बारे में पता करेगा